लफड़ा ए इश्किया साजिश तारांकन। BJP नेत्री का नजदीकियाँ चर्चा में। प्रेम संबंध की शक को लेकर ड्राइवर का पत्नी से घर में हुआ विवाद, मेम साहब की चालक ने खुदकुशी की कोशिश। तारांकन। धनबाद वैसे आज पूरी दुनिया में 14 फरवरी को वेलेंटाइन डे मनाया जा रहा है। प्रेमी प्रेमिका के लिए खास दिन होता है। लेकिन अगर कोई प्रगाढ़ प्रेम को लेकर मौत को गले लगाने की कोशिश करे तो यह मामला सुर्खियों में आ जाता है। कोयलांचल में एक प्रसंग की चर्चा जोरों पर है। एक शादीशुदा युवक जहर खाकर जान देने की कोशिश की। जान देने की कोशिश इसलिए क्योंकि पति और पत्नी के बीच प्रेमिका को लेकर विवाद हुआ। विवाद के बाद झगड़ा और फिर गुस्से में आकर पति ने जहर खाकर जान देने की कोशिश की। यही नहीं, पति को अस्पताल भर्ती कराया गया। अस्पताल में भर्ती के दौरान भी प्रेमिका और पत्नी के बीच नोकझोंक हुई। फिलहाल पति अस्पताल से डिस्चार्ज होकर अपने घर लौट गया है, लेकिन प्रेमिका को लेकर पति पत्नी के बीच अब भी कलह जारी है। ये कहानी है जिले के सरायढेला राधा स्वामी मार्केट के पीछे रहने वाले विश्वजीत पांडेय की है। विश्वजीत पांडेय पिछले चार सालों से सरायढेला के वीरकुंवर सिंह नगर की रहने वाली भाजपा की वरिष्ठ नेत्री सह महिला बिल्डर रमा सिन्हा के यहाँ निजी ड्राइवर के रूप में काम करता आ रहा है। विश्वजीत की माता गायत्री देवी का कहना है कि उसकी पत्नी प्रियंका पांडेय कहती है कि रमा सिन्हा से वह प्रेम करता है। इस बात को लेकर पति पत्नी के बीच विवाद हुआ। दोनों के बीच लड़ाई झगड़ा भी हुआ। इस दौरान विश्वजीत ने जहर पी लिया और गोली भी खा ली। उसके बाद एक ऑटो बुलवाकर उसे एसएनएमएमसीएच ले गए। घटना की जानकारी रमा सिन्हा और उसके पति को दी, जिसके बाद रमा सिन्हा और उसके पति दोनों उसे देखने के लिए अस्पताल पहुँचे। लेकिन विश्वजीत की पत्नी ने अस्पताल में रमा सिन्हा और उसके पति से भी लड़ाई झगड़ा कर दिया। वहीं विश्वजीत का कहना है कि उसके द्वारा जो कुछ भी किया घरेलू विवाद में किया गया, जिसमें रमा सिन्हा कोई दोष नहीं है। उनकी राजनीतिक छवि धूमिल करने की कोशिश है। उन्होंने कहा कि कुछ नेताओं को उनसे डर है, वो कुछ ऐसा काम कर रही है कि वो नेताओं पर हावी है। आज उनका पूरा झारखंड में नाम है। वो कोई ऐसा मौका नहीं देती जो उन्हें कोई बदनाम कर सके। कोई नहीं मिला तो एक हम मिले, 24 घंटे हम उनके साथ रहते हैं, उनका काम करते हैं।
विश्वजीत ने कहा कि पिछले पंद्रह सालों से पत्नी को लेकर परेशान हूँ। पत्नी से विवाद के कारण ही जहर खाकर जान देने की कोशिश की। वहीं मामले को लेकर भाजपा नेत्री रमा सिन्हा ने कहा कि जब आप राजनीति में आते हैं तो किसी तरह का भी आपके ऊपर लांछन लगाया जा सकता है और मुझे बदनाम करने की कोशिश की जा रही है। ये पूरा का पूरा राजनीतिक स्टंट है। जब लोग महिला की बराबरी नहीं कर पाता तो उनके चरित्र पर उंगली उठने लगते हैं। उन्होंने कहा कि विश्वजीत पिछले चार साल से हमारे घर के सदस्य के रूप में काम करता आ रहा है। उन्होंने कहा कि हर पति पत्नी के बीच घरेलू कलह होता है। घरेलू कलह निपटाकर लोगों का घर बसाना मेरा काम है और मैं एक महिला हूं, साथ ही आगे भी मैं सामाजिक दायित्वों का निर्वहन करते रहूंगी। मैं डरने वाली, रुकने वाली और झुकने वाली नहीं हूं। अभी तक मुझे कोई नीचा नहीं दिखा पाया, इसलिए मेरी राजनीतिक छवि को धूमिल करने की यह कोशिश है। उन्होंने कहा कि जो भी इस साजिश में शामिल है, उन सभी के नाम और चेहरे सामने जल्द आएंगे। BJP नेत्री ने अपने ऊपर लगे सभी आरोपों को खारिज करते हुए इस बेबुनियाद बताया।
और भी ऐसी तरह तरह की न्यूज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर क्लिक करें। इससे हमारे आने वाली न्यूज़ की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले।